स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो पर। देखिए एमपी बोर्ड में टेंथ का नेक्स्ट एग्जाम इंग्लिश का है। इंग्लिश होता है काफ़ी ज़्यादा स्कोरिंग सब्जेक्ट, बट फिर भी काफ़ी बच्चे डरते हैं कि इंग्लिश का पेपर कैसा आएगा, हमसे बनेगा या फिर नहीं बनेगा। खासकर जो बच्चे हिंदी मीडियम के होते हैं उनकी तो एक दुश्मनी होती है। तो मैं आपको बताऊँ, अगर आप बुक को ना भी पढ़ो, इंग्लिश की आपकी जो दोनों बुक है एनसीईआरटी है, उनको आप ना भी पढ़ो तब भी आप more than fifty percent marks score कर सकते हो। अब कैसे कर सकते हो वो मैं आपको आगे बताता हूँ, पर इसका ये मीनिंग नहीं है कि आप बुक से पढ़ाई ना करो। अगर आपको अच्छा स्कोर करना है, अच्छे परसेंटेज आपको चाहिए तो आपको बुक से भी पढ़ाई करनी पड़ेगी। सारी चीज़ें आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि पढ़ाई तो आपने कर रखी होगी, जो भी कंटेंट आपके पास होगा, जो भी नोट्स वगैरह होंगे, जो गैप आपको दिया गया तो उनका आपने अच्छे से यूज़ किया होगा। पर एग्जाम में आपको कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि इंग्लिश का एग्जाम में काफ़ी सारे मार्क्स कट होते हैं। वो किन चीज़ों के होते हैं वो मैं आपको आगे बताऊंगा, क्योंकि इस वीडियो में अपन आखिरी दिन की स्ट्रेटेजी तो देखेंगे ही, साथ में ही उन कॉमन मिस्टेक्स की भी बात करेंगे जो कि आपको एग्जाम में नहीं करनी चाहिए, वरना आपके काफ़ी सारे मार्क्स कट हो सकते हैं। वीडियो में एंड तक बने रहिए, नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन आइकन ऑन करके रखिएगा। एमपी बोर्ड एग्जामिनेशन की ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज मैं आपको यहाँ पर देता रहूंगा। अब देखिए आपके इंग्लिश का जो पेपर आएगा वो चार सेक्शन में डिवाइड रहेगा, section A, section B, section C and section D. And इन चारों ही सेक्शन का अपना अपना वेटेज है। बट अगर मैं आपसे कहूँ कि इनमें से तीन सेक्शन तो आप बिना बुक को पढ़े भी कर सकते हो, यानी कि एनसीईआरटी अगर आपने नहीं भी पढ़ी है दोनों, तब भी आप इन तीन सेक्शन को कर सकते हो। पर एक आपका जो सेक्शन रहेगा वो सबसे ज़्यादा वेटेज का है एंड वो एनसीईआरटी का ही है। तो अब आप ये सोच रहे होगे कि स्टार्टिंग में मैंने आपसे फिफ्टी परसेंट स्कोर करने का क्यों कहा था बिना बुक को पढ़े। तो देखिए आपका जो सेक्शन डी है वो उतना ही वेटेज का है जितना कि आपके बाकी तीन सेक्शन है, यानी कि आप ए बी सी तीन सेक्शन को ऐड करेंगे, उनके मार्क्स ऐड करेंगे तो ये आपके डी सेक्शन के बराबर होगा। तो अगर आपने तीन सेक्शन भी अच्छे से करे तो आप फिफ्टी परसेंट मार्क्स आराम से स्कोर कर जाओगे। अब अगर आपको ये समझना है तो एमपी बोर्ड की तरफ से जो इंग्लिश का ब्लूप्रिंट आया था वो आपको देखना पड़ेगा, उसमें आपको ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से बताई गई हैं। बाकी सब्जेक्ट के ब्लूप्रिंट में उतना अच्छा नहीं दिया गया है, पर हिंदी और इंग्लिश का जो ब्लूप्रिंट है वो काफ़ी अच्छा है। काफ़ी सारी चीज़ें उसमें आपको बताई गई हैं, जैसे आप अभी स्क्रीन पर देख ही रहे हैं। यहाँ पर आपका जो सेक्शन ए आएगा वो आएगा टेन मार्क्स का, सेक्शन बी आएगा सिक्सटीन मार्क्स का, सेक्शन सी आएगा टेन मार्क्स का, एंड आपका जो सेक्शन डी है सबसे ज़्यादा वेटेज रखता है क्योंकि ये आएगा थर्टी नाइन मार्क्स का। अब ये जो थर्टी नाइन मार्क्स हैं ये आपके टेक्स्ट बुक से हैं, बाकी अगर आप ऊपर के तीन सेक्शन को ऐड करके देखोगे तो इसके आसपास ही आपके मार्क्स बनेंगे। तो अगर आपको सिर्फ पास होना है तो ऊपर के तीन सेक्शन पर आपको ध्यान देना है, बाकी अगर आपको सेवेंटी के ऊपर नंबर चाहिए सेवेंटी फाइव में से तो आपको चारों सेक्शन पर ध्यान देना पड़ेगा। अब चारों सेक्शन की तैयारी आपको कैसे करनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। Section A, section B and section C जो है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी है, इनमें आपको ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही आपको इसमें ज़्यादा पढ़ने की ज़रूरत है, क्योंकि आपका जो सेक्शन ए आएगा वो पूरा अनसीन पैसेज का आएगा। उसमें आप कितना ही पढ़े आपको पता ही नहीं है कि कौन सा पैसेज आएगा, कहीं का भी पैसेज वहाँ पर आ सकता है। तो पैसेज आपको कैसे करना है वो मैं आपको बताऊं तो देखिए इसका एक सबसे अच्छा शॉर्टकट है, अगर आपको पैसेज करना है तो उसके नीचे जो क्वेश्चन दिए गए हैं उनको आप पढ़िए, उसके बाद आप पैसेज का जो पैराग्राफ दिया गया है उसको पढ़िए। तो देखिए इससे होगा क्या, क्वेश्चन आपने देख ही रखे हैं, तो अगर क्वेश्चन से मैचिंग वर्ड आपको ऊपर पैसेज में दिख रहा है या फिर किसी भी सेंटेंस में दिख रहा है तो वही आपके उस क्वेश्चन का आंसर हो जाता है। ये काफ़ी शॉर्ट तरीका है, अगर आपको पैसेज में ज़्यादा दिमाग यूज़ नहीं करना है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि पैसेज में पूछा क्या गया है, तो आपको यही तरीका यूज़ करना है। आपको क्वेश्चन पढ़ना है, उसके मैचिंग वर्ड आपको ऊपर पैसेज में ढूंढना है, यानी कि पैराग्राफ में ढूंढना है, जो भी सेंटेंस में आपको दिख जाए वही आपका आंसर हो जाता है। तो इस तरीके से आप पैसेज तो बड़े ही आराम से कर सकते हो, क्योंकि पैसेज की तैयारी आपको कहीं से करने की जरूरत नहीं है। अगर आपको प्रैक्टिस करनी है तो आप प्री बोर्ड के प्रैक्टिस सेट पेपर से कर सकते हो, मॉडर्न पेपर से कर सकते हो, उससे आपको एक आइडिया हो जाएगा कि जो शॉर्टकट मैंने आपको बताया है हर पैसेज में आप यूज़ कर पाओगे। बाकी पैसेज में आपके ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी आ सकते हैं, या फिर किसी वर्ड का आपसे एंटोनियम, सिनोनियम ऐसी चीज़ें भी पूछी जा सकती हैं, या फिर पैसेज को आपको टाइटल देने को भी कहा जा सकता है। तो ये सारी चीज़ें आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हो, क्योंकि जो भी वहाँ पर क्वेश्चन पूछे गए हैं वो ऊपर के पैसेज में ही है, कहीं पर आपको ज़्यादा दिमाग यूज़ नहीं करना है। तो बस थोड़ी सी मेहनत में आपके पैसेज के पूरे मार्क्स कवर हो जाएंगे, यानी कि दस मार्क्स कवर हो जाएंगे। एंड आपने अभी तक बुक को टच भी नहीं किया है। सेकंड सेक्शन की बात करें जो कि बी सेक्शन रहेगा, इसमें आते हैं राइटिंग पोर्शन, यानी कि इसमें आपके लेटर आते हैं, एप्लीकेशन आती है, नोट मेकिंग आ सकते हैं, आर्टिकल आ सकते हैं, या फिर पैराग्राफ राइटिंग आ सकती है। तो इनका आपको करना क्या है, नेट पे जाना है, एक बार आपको इनका फॉर्मेट देखना है, क्योंकि देखिए यहाँ पर किसी भी टॉपिक पर एप्लीकेशन आ सकती है। ऐसे की बात करें तो ऐसे के टॉपिक आपको जो प्री बोर्ड के पेपर में दिए गए हैं, या फिर आप प्रीवियस ईयर के पेपर से भी देख सकते हैं, या फिर आप मॉडर्न पेपर से भी देख सकते हैं। जो भी टॉपिक आपको तीनों में कॉमन दिखे तो उसको आपको तैयार करके जाना है। बाकी एक टॉपिक तो आपका सदाबहार ही है, वंडर ऑफ साइंस का, ये डिफरेंट नाम से भी आ सकता है, पर कंटेंट आपका सेम ही रहेगा। बाकी लेटर एप्लीकेशन की बात करें तो इनका आपको एक बार फॉर्मेट देख के जाना है कि कैसे इसको बनाते हैं, क्योंकि ब्लूप्रिंट में आप देखोगे प्रॉपर मार्किंग का आपको बताया जा रहा है कि फॉर्मेट के दो नंबर रहेंगे, कंटेंट कितने नंबर रहेंगे, एक्सप्रेशन कितने नंबर रहेंगे, सारी चीज़ें आपको ब्लूप्रिंट में बताई गई हैं। तभी मैं आपसे कह रहा हूँ कि इंग्लिश का आपका जो ब्लूप्रिंट आया है वो काफ़ी अच्छा है। इसको अगर आप समझ गए तो आधी तैयारी तो आपको ब्लूप्रिंट को देख के ही हो जाएगी। अब इनका फॉर्मेट आपको कहाँ से देखना है, आप चाहें तो प्रीवियस ईयर के जो टॉपर्स की कॉपी है उनकी कॉपी का फॉर्मेट देख सकते हैं कि उनके मार्क्स कहाँ पर काटे गए थे। वैसे तो उनका सही था तभी तो वो टॉपर बने हैं, तो उनका फॉर्मेट आप कॉपी कर सकते हैं। बाकी अंदर का जो कंटेंट है वो आप अपने ओन वर्ड्स में भी कर सकते हैं। इसके बारे में मैं आपको अभी डी सेक्शन में बताऊंगा कि ओन वर्ड्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनका यूज़ तो आपको करना ही पड़ेगा क्योंकि कोई भी वर्ड टू वर्ड आंसर कर नहीं पाता है। बाकी यहाँ पर एक और क्वेश्चन पूछा जाएगा पिक्चर कंपोजिशन का। यहाँ पर आपको कोई भी एक पिक्चर दे दी जाएगी, अब कहा जाएगा कि इसके ऊपर आप पैराग्राफ बनाइए या फिर नोट बनाइए, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जा सकती हैं। तो इन सभी के फॉर्मेट आपको एक बार नेट पे देखने हैं। सीबीएसई के सारे फॉर्मेट है, आराम से यूट्यूब पर है, एक एक दो दो मिनट की वीडियो में आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। तो यहाँ पर भी आपको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ी, आपने बस फॉर्मेट देखे, बाकी अंदर की बॉडी और जो कंटेंट है वो आप खुद ही बनाओगे अपने ओन वर्ड्स में, तो ज़्यादा मेहनत की आपको यहाँ पर भी जरूरत नहीं है। थर्ड जो सेक्शन आएगा यानी कि सी सेक्शन, यहाँ पर आएंगे ग्रामर के सिर्फ दस क्वेश्चन एंड सारे क्वेश्चन एक एक मार्क्स के रहेंगे, ऊपर से ऑब्जेक्टिव टाइप रहेंगे या फिर डूएस डायरेक्टेड रहेंगे। तो यहाँ पर आपका ज़्यादा टाइम खराब भी नहीं होगा, आराम से आप इनको कर पाओगे। अब इसमें आपको पूरा स्कोर करना पड़ेगा, दस में से दस मार्क्स आपके स्कोर होंगे। अब वो कैसे होंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। ग्रामर के जो क्वेश्चन होते हैं वो मैक्सिमम रिपीटेड ही होते हैं, तो आपको ग्रामर के क्वेश्चन की तैयारी परीक्षा बोध से करनी चाहिए या फिर परीक्षा अध्ययन से करनी चाहिए, क्योंकि उसमें आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी दिए रहते हैं एंड काफ़ी ज़्यादा चांसेस होते हैं कि ग्रामर के जो क्वेश्चन है वो रिपीट हो जाए। रिपीट नहीं भी होते हैं तो देखिए ग्रामर में आपको ब्लूप्रिंट में टॉपिक तक दिए गए हैं कि कौन कौन से टॉपिक से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आप चाहें तो वन शॉट सीरीज देख सकते हैं यूट्यूब पर। आपको एक एक टॉपिक यूट्यूब पर सर्च करना है, छोटी छोटी सी वीडियोज रहेंगी एक एक दो दो मिनट की, ऊपर ऊपर के कॉन्सेप्ट आपको देखने हैं, आपके क्वेश्चन आराम से बन जाएंगे। क्योंकि ग्रामर के इतने ज़्यादा इनडेप्थ क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं, काफ़ी ज़्यादा ईजी और ऊपर जो कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं वही आपसे पूछे जाते हैं। तो ग्रामर पोर्शन भी आपका बिना किसी ज़्यादा मेहनत के बन जाएगा। अब बात करते हैं सेक्शन डी की, जो कि सबसे ज़्यादा वेटेज रखता है, यानी कि थर्टी नाइन मार्क्स का ये सेक्शन है। स्टार्टिंग में इसमें आपको ऑब्जेक्टिव दिए जाएंगे जो कि आपके बुक के ही रहेंगे, ज़्यादा नहीं, चार से पाँच ऑब्जेक्टिव रहेंगे। उसके बाद आपको अनसीन पैसेज दिए जाएंगे एंड ये जो अनसीन पैसेज है वो आपके बुक के ही रहेंगे, ये अनसीन नहीं रहेंगे। इसमें से एक तो पैसेज आपका किसी भी स्टोरी से आ सकता है, किसी भी ड्रामा फिक्शन से आ सकता है एंड एक एक्सट्रैक्ट आएगा आपकी पोएम से। तो देखिए पोएम का जो एक्सट्रैक्ट होता है वो थोड़ा सा टफ पड़ता है, बाकी ऊपर जो पैसेज आएगा वो तो आप आराम से कर दोगे, उसका तरीका मैंने आपको बता ही दिया था, जैसे आपने सेक्शन ए का किया था वैसे ही आप ये पैसेज भी कर दोगे। पर जो पोएम का एक्सट्रैक्ट आएगा वो आपका पढ़ा हुआ होना चाहिए, क्योंकि एक्सट्रैक्ट उतनी ज़्यादा आसानी से समझ में नहीं आता है, उसके जो वर्ड्स होते हैं वो थोड़े से टफ होते हैं। तो ये आएगा तो आपके बुक से ही आएगा। अब बुक के आपने सारे चैप्टर तो पढ़ ही रखे होंगे, इतना तो मैं समझ रहा हूँ कि आपका एग्जाम है तो आपको सारे चैप्टर के बारे में पता होगा कि किसमें क्या कहानी है, किसमें क्या बताया जा रहा है। एंड अगर आपको ये नहीं पता है तो आपका पूरा सेक्शन डी इसी के ऊपर डिपेंड करता है, पूरे चैप्टर्स की कहानी आपको पता होनी चाहिए। क्योंकि यहाँ पर एक बात काफ़ी अच्छी है इंग्लिश के पेपर में, आप अपने ओन वर्ड्स में भी आंसर कर सकते हो, जरूरी नहीं है कि आप बुक के वर्ड्स में ही आंसर करो या फिर परीक्षा बहुत परीक्षा दिन के आंसर एज it is वहाँ पर उतार के आओ तभी आपको मार्क्स दिए जाएंगे। आप अपने आंसर खुद भी बना सकते हो, कहीं पर आपके मार्क्स नहीं काटे जाएंगे। बस आपकी ग्रामर थोड़ी सी अच्छी होनी चाहिए एंड आपके जो भी सेंटेंस है उनका कुछ सेंस होना चाहिए, जो भी क्वेश्चन में पूछा गया है वो आप सही से बता पा रहे हो तो पूरे मार्क्स आपको दिए जाएंगे। अब देखिए सेक्शन डी में एक चीज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपको सभी चैप्टर की कहानी पता होनी चाहिए एंड इसको भी आप यूट्यूब पर समझ सकते हो, सारे चैप्टर की कहानी आपको कोई भी वन शॉट में बता देगा। एंड अगर आप ये कर चुके हो यानी कि सारे चैप्टर समझ चुके हो तो आपको क्वेश्चन आंसर याद करने की जरूरत नहीं है। काफ़ी बच्चे ये कहते हैं कि हमसे इतने बड़े बड़े क्वेश्चन आंसर याद ही नहीं होते हैं, हमें चैप्टर समझ में आ तो गया पर क्वेश्चन आंसर याद नहीं हो रहा है। तो मैंने आपको बता ही दिया है, अपने वर्ड्स में भी आंसर बना के कर सकते हो, कहानी आपको पता ही है। अब कितने भी वर्ड्स में आपसे पूछा जाए, चाहे आपसे तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा जाए, चार नंबर का पूछा जाए, जितने भी वर्ड्स में पूछा जाए आप उतना बना के कर सकते हो। तो ऐसे ही बड़ी आसानी से आप सेक्शन डी भी कवर कर सकते हो। अब मैं आपको बताता हूँ कि एग्जाम में आपको क्या मिस्टेक नहीं करनी चाहिए, क्योंकि काफ़ी बच्चे कॉमन मिस्टेक करते हैं, वो सेक्शन डी से स्टार्ट करते हैं या फिर सेक्शन ए से स्टार्ट करते हैं। देखिए सेक्शन डी सबसे ज़्यादा वेटेज का है, सबसे ज़्यादा राइटिंग पोर्शन उसी में होता है। एंड सेक्शन ए की बात करें तो उसमें आपको अनसीन पैसेज दिए जाते हैं, कभी-कभी ऐसे पैसेज भी आ जाते हैं जहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टाइम आपका कंज्यूम होता है समझने में, आपको वो समझ में नहीं आएगा, आप उसको पढ़ते रहोगे एक दो घंटे या फिर एक डेढ़ घंटा आपका वहाँ पर ख़राब हो जाएगा। तो ऐसा आपको नहीं करना है, आपको पेपर की स्टार्टिंग करनी है सेक्शन सी से, जो कि ग्रामर का पोर्शन है, या आप बड़े ही आराम से कर दोगे, दस ही क्वेश्चन है। जैसे आप दस क्वेश्चन करोगे एक टेंशन आपकी खत्म हो जाएगी कि एक सेक्शन तो हमारा खत्म हो गया है। उसके बाद आपको स्टार्ट करना है सेक्शन बी, इसमें पूरा राइटिंग पोर्शन रहेगा, यानी कि लेटर एप्लीकेशन ऐसे जो आपके आर्टिकल्स हो गए, पैराग्राफ हो गया या फिर पिक्चर कंपोजिशन हो गई, तो इनमें आपका काफ़ी टाइम कंज्यूम होगा। तो इसको आपको बीच में करना है, यानी कि सेक्शन सी के बाद करना है। ये चीज़ अगर आपने पूरी कवर की तो आपके दो सेक्शन खत्म हो जाएंगे। इन सभी क्वेश्चन का बस फॉर्मेट मेन होता है, फॉर्मेट अगर आपका सही है तो अंदर की जो बॉडी है यानी कि अंदर का जो कंटेंट है उस पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है, पूरे मार्क्स आपको दे दिए जाते हैं। बस फॉर्मेट आपका पूरा सही होना चाहिए। तो फॉर्मेट आपको सभी के देख के जाना है, फॉर्मेट अगर आपको आता होगा तो फटाफट आप सेक्शन बी भी खत्म कर दोगे। उसके बाद आपको स्टार्ट करना है सेक्शन डी।
सेक्शन डी में मैंने आपको बता ही दिया है क्वेश्चन आंसर आएंगे, तो क्वेश्चन आंसर आप अपने मन से भी बना के कर सकते हो एंड अगर आपने याद कर रखे हैं तब भी आप उनको कर सकते हो, क्योंकि सेक्शन डी सबसे बड़ा सेक्शन है, उसमें क्वेश्चन आंसर भी रहेंगे, छोटे क्वेश्चन भी रहेंगे, बड़े क्वेश्चन भी रहेंगे एंड उसमें पैसेज भी है, एक्सट्रैक्ट भी है एंड आखिरी में कुछ पोएम की आपसे समरी भी पूछी जा सकती है या फिर उसका सेंट्रल आइडिया भी पूछा जा सकता है, तो वो भी आपको अपने मन से बना के करना पड़ेगा। तो सेक्शन डी आपको थर्ड नंबर पर करना है, सबसे आखिरी में आपको करना है सेक्शन ए जिसमें कि अनसीन पैसेज रहेंगे, वो आपका आपको पता है कि आसानी से हो जाएंगे, बट अगर कोई आड़ा टेढ़ा उसमें अनसीन पैसेज आ गया जिसमें ज़्यादा टाइम आपका कंज्यूम हो रहा है तो वो आप आखिरी में करेंगे, क्योंकि तीन मेजर सेक्शन आपके स्टार्टिंग में ही कवर हो गए हैं। काफ़ी बच्चे ये मिस्टेक करते हैं कि सेक्शन ए को स्टार्टिंग में ही करने बैठ जाते हैं। अब पैसेज ईजी आए तो, तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, बट अगर पैसेज थोड़े से टफ आ गए तो आपका स्टार्टिंग का जो ए सेक्शन है जो कि सिर्फ दस मार्क्स का है वही आपका एक से डेढ़ घंटा खराब कर देगा। इस कारण से मैं कह रहा हूँ कि उसको आखिरी में कीजिएगा, आपको आ भी रहे हैं या फिर नहीं आ रहे हैं वो मैटर नहीं करता, पर उसको आखिरी में करेंगे तो जो आपके तीन मेन सेक्शन है वो आपके कवर हो जाएंगे एंड आखिरी में आपके पास टाइम भी बच जाएगा। तो इन बातों का ध्यान रखिएगा। बाकी कुछ और चीज़ें मैं आपको बता देता हूँ। इंग्लिश के पेपर में जो प्रेजेंटेशन होती है कॉपी की वो काफ़ी ज़्यादा मैटर करती है, जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा आप करके आइएगा, ज़्यादा काटे पीटी मत कीजिएगा। बाकी ग्रामर मिस्टेक और स्पेलिंग मिस्टेक पर उतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया जाता है। मैंने आपको बता ही दिया है कि एमपी बोर्ड में इस बार जो कॉपी चेक होगी वो सॉफ्ट कॉपी चेकिंग रहेगी, तो ज़्यादा पर आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। बढ़िया से पढ़ाई कीजिए एंड आराम से पेपर दे के आइएगा। आज की वीडियो में इतना ही। कोई डाउट आता है कमेंट करके पूछ सकते हैं या फिर आप मुझसे इंस्टा पर डीएम करके बात भी कर सकते हैं।